Hello what's up guys, today in this video we will see how to dispatch an action from our React application. जी हाँ गाइस, तो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि अभी तक हमने इतना देखा कि कैसे Redux Toolkit का डेटा को आप मैनेज कर सकते हो, देन देखा कि कैसे आप उसको React के साथ कनेक्ट कर सकते हो। फिर मैंने ये दिखाया कल की वीडियो में कि कैसे Redux Toolkit का जो स्टेट का डेटा है, बेसिकली स्टोर का डेटा गेट करके आप यहाँ पे डिस्प्ले करा सकते हो। तो अब इतना सब कुछ हो ही चुका है, तो क्यों ना मैं यहाँ पे कुछ भी लिखूँ, ऐड टास्क पे क्लिक करूँ तो वो ऐड हो जाए, एंड मैं अगर डिलीट पे क्लिक करूँ तो वो डिलीट हो जाए। मीन्स कुछ ऐसा, ये देखो, एंड डिलीट मैं कर सकता हूँ, कुछ ये मैं करना, करना चाहता हूँ, ठीक है। तो देखो बहुत ईजी है। एंड अगेन uh, फिर से मैं बता रहा हूँ, जैसे कल की वीडियो में हुआ था आज भी सेम वैसा ही है। If you want to dispatch an action from your React application, then guys by default Redux जो है हमें एक हुक प्रोवाइड करता है, एंड जिसका नाम है आपका useDispatch hook. That's it, इतना ज़्यादा सिंपल, ठीक है। कैसे काम करते हैं मैं आपको बताता हूँ। सीधा हम हमारे React एप्लीकेशन पे आते हैं। See this is add task and this is your delete task. ये देखो सेम यही है। फिलहाल तो मैं स्टोर डॉट dispatch ये जो कर रहा हूँ ना, बस अब मुझे इसको React की uh, मदद से करना है, एंड कोड तो सेम ही रहेगा, है ना। एंड साथ ही साथ अगर डिलीट मुझे करना होता, ठीक है, साथ ही साथ if I want to delete, तो मैं क्या कर रहा होता, कंसोल पे चलता हूँ, ठीक है। फिलहाल अभी मेरे ये ऑब्जेक्ट कुछ ऐसे है, तो क्योंकि अभी तक मैंने डिलीट दिखाई नहीं ना, अगर मुझे डिलीट करना होता एंड डिलीट में बेसिकली हम एक आ, क्या एक्सपेक्ट करें, बेसिकली एक payload and that is our ID. तो मैं यहाँ पे चलूँगा ग्रेप्स के नीचे, console dot log, we have a store dot, we have a dispatch method, यहाँ पे we have a delete task, and then यहाँ पे मैं लिख, लेट से मैं वन लिख दे रहा हूँ। तो वन लिखने का क्या मकसद है मैं आपको बताता हूँ। सी, हम एक डेटा को ऐड कर रहे हैं, मैंने गेट स्टेट में दिखाया कि वो डेटा कैसे ऐड होके आपको दिख रहा है। देन मैंने अब क्या किया यहाँ पे कि मैंने एक डेटा ऐड किया बाय ग्रेप्स, सेकेंड आइटम मैंने ऐड की, फिर मैंने उसको डिलीट भी, देखो ना, delete task and index number is one, by default आपका जीरो से स्टार्ट होता है, so this is your zero index number and this is your one. तो बेसिकली ग्रेप्स ऐड करके फिर उसको डिलीट भी कर रहा है। And then at the end I am adding one more new element by apple, and उसको भी मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो एटलीस्ट पहले आपको ये तो पता चल जाए कि आपको वो फंक्शन को डिस्पैच कैसे करना है। सी, ये आपका बाय मैंगो, ये आपका एक एरे यहाँ पे आ गया। देन यहाँ पे आप देख सकते हो कि बाय ग्रेप्स है, बट यहाँ आओगे तो देखो डिलीट टास्क, ये यहाँ पे आप बहुत क्लियर देख सकते हो डिलीट टास्क। फिर ये टास्क रिड्यूसर में गाइस वो चला गया, फिर से सिर्फ एक ही एरे बच गया। फिर बाय एप्पल किया, तब यहाँ पे मैं आता हूँ, तब यहाँ पे अब सिर्फ at the end buy mango and buy apple. तो कहने का मतलब कि ऐड टास्क कैसे करना है एंड देन डिलीट वाला टास्क हम कैसे परफॉर्म कर सकते हैं, मैंने आपको ये बता दिया। अब यही सेम चीज़ मुझे इस बटन को जब कोई करेगा क्लिक ऐड टास्क, एंड इस बटन डिलीट वाले को कोई करेगा क्लिक तो डिलीट टास्क उसको कॉल करना है, ठीक है। सबसे पहले अब ऐड टास्क को जब मैं क्लिक करूँ एंड uh, वो फंक्शन को मुझे कॉल करना है। बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि मैं यहाँ पे जो ये लिख रहा हूँ या आप जो भी यहाँ पे लिखोगे, पहले मुझे उसको गेट करना पड़ेगा, राइट। एंड then जब मैं इस पर इसको कॉल करूँगा, इस पे वो डिस्पैच वाला फंक्शन, तब वो ये जो भी यूजर ने लिखा वो मुझे वहाँ पे पास भी तो करना है। तो my first job is to get the value जो भी यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। बहुत ईजी है, देखो हम ऑलरेडी देख चुके हैं। एंड अगर आपको नहीं पता वो हम कैसे कर सकते हैं, then I highly recommend please हमारा React वर्जन 19 का सीरीज देख लीजिए। मैंने पूरा आपको control component, uncontrol component, forms का पूरा मैंने आपका रजिस्ट्रेशन, कॉन्टैक्ट, लॉगिन फॉर्म, पता नहीं भगवान जाने कितने फॉर्म्स थे, सब मैंने आपको करके बताया है, है ना। तो आप उसको एक बार जरूर देख लीजिएगा गाइस, अभी मिल नहीं रहा, बहुत सारा है, तो आप जरूर चेकआउट कीजिए, ठीक है। सो बहुत ईजी है, कुछ नहीं करना। सबसे पहले we need a state const user task कर देता हूँ मैं यहाँ पे, and then set user task, ठीक है, will be equal to use selector नहीं, यूज स्टेट, ठीक है। एंड बाय डिफॉल्ट मैं एक एम्प्टी, बेसिकली एक एम्प्टी स्ट्रिंग पास कर दे रहा हूँ, मतलब डिफॉल्ट में कुछ भी नहीं है। अब ठीक यहाँ पे मैं चलूँगा इनपुट पे, बाय डिफॉल्ट और value will be equal to that user task, right. And अब यूजर जब भी कुछ टाइप कर रहा है मुझे उसको गेट करना होगा एंड इस वैल्यू पे उसकी वैल्यू को अपडेट करना होगा। So for that we have a on change event, and यहाँ पे डायरेक्टली ही मैं वो करना चाहूँगा, ठीक है, with the help of call back function या फैट एरो कह लीजिए आप। We have event set user task, it's simple target dot we have a value, ये क्या हो गया, वी हैव अ वैल्यू, ठीक है, इस तरीके से this is it. So the moment इतना आप करते हो, इससे होगा ये कि अब आप यहाँ पे जो भी टाइप कर रहे हो, inspect, we have component, we have a app, या we have this one state by Thapa, and then sorry मुझे इस पर कुछ क्लिक नहीं करना था, बस इतना अगर मैं करता हूँ, या दिस इज इट, सी, तो मेरा एक स्टेट है जहाँ पे बाय थापा मुझे मिल गया, राइट। अब ये ही बाय थापा मुझे यहाँ पे भी ऐड कराना है, लेकिन उसके लिए मुझे अब डिस्पैच करना पड़ेगा, राइट। तो हम कैसे करेंगे, देखो मैंने आपको बताया बहुत ईजी है। Now what we need to do is just to use one hook जो हमें प्रोवाइड करता है कौन, Redux, and that is nothing but your useDispatch hook, useDispatch hook, this is it. And इसको आप कॉन्स्ट एक कांस्टेंट वेरिएबल पे आप ऐड कर दो जिसका नाम आप डिस्पैच दे सकते हो, दिस इज इट, ठीक है। तो ये एक लाइन मैंने लिख दिया, ध्यान से देखो, ये एक लाइन मैंने लिख दी। अब जब भी कोई इस बटन पे करेगा क्लिक, तो इधर आप यहाँ पे एक बटन पे कोई भी इवेंट ऐड कर सकते हो ऑन क्लिक वाला, but we have this form, तो फॉर्म पे मैं ऑन सबमिट कर दूंगा ना, कि जब भी कोई फॉर्म को कर रहा है सबमिट, तब मैं एक फंक्शन कॉल करना चाहूँगा यहाँ पे, ठीक है। सो हैंडल फॉर्म सबमिट एंड uh, ये मैं एज इट इज़ नहीं रख सकता, ऐसे करना पड़ेगा मुझे, ठीक है। तो ये हैंडल फॉर्म सबमिट को मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे आऊँगा, so it's a const handle form submit, यहाँ पे मैं आया, ठीक है। अब ध्यान से देखो, जब भी आप फॉर्म सबमिट करने जाते हो तो एक डिफॉल्ट बिहेवियर है कि गाइस पेज को रिफ्रेश करता है, सो वी नीड टू प्रिवेंट है ना दैट डिफॉल्ट बिहेवियर, डिफॉल्ट या प्रिवेंट डिफॉल्ट बिहेवियर लिखने की <laughs> नीड नहीं है। एंड या दिस इज इट। अब यहाँ पे अब ये जो डिस्पैच है, अब इसको, अब ऑब्वियसली आपको किस फंक्शन, बेसिकली कौन से एक्शन को डिस्पैच करना है, बेसिकली डिस्पैच मतलब कॉल करना, आप ये समझ लो मुझे इस ऐड टास्क को करना है, है ना। एंड uh, वी uh, एक चीज़ बताना चाहूँगा यहाँ पे, अब इसको आपको ना एक्सपोर्ट लिखना पड़ेगा, we need to export this task also. So ये जो ऐड टास्क है, एक काम करता हूँ ना, डायरेक्ट किसी को ही कॉपी कर लेता हूँ इसको ही, ताकि आपको पता चल जाए, अच्छा अरे यार ये ऐसा हो रहा है क्या, समझ रहे हो। देखो इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, मैंने आपसे कहा भी था कि जस्ट जो मैं पहले वहाँ पे कर रहा हूँ अब मुझे यहाँ पे करना है, खत्म। ऐड टास्क मैं कंट्रोल स्पेस, ये देखो मैंने इसको कर ली, इसको मैंने गेट कर लिया। एंड बाय मैंगो जो मैं लिख रहा था ना वहाँ पे, अब मुझे ये नहीं करना है, यूजर टास्क ने जो भी लिखा है वो मैं पास कर दूंगा इस तरीके से। हो गया। क्या था इसमें, कुछ था ऐसा नहीं ना। तो मैंने कहा ना गाइस, थोड़ा बहुत धीरे धीरे समय दीजिए, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, आप देखो हो गया काम। जो काम मैं यहाँ पे कर रहा था अब वही मैं React की मदद से कर रहा हूँ। सेम वही है, वहाँ पे भी डिस्पैच था, यहाँ पे भी डिस्पैच है, राइट। तो हो गया ना मेरा काम, कंट्रोल एस सेव करो। एटलीस्ट अब मैं अगर यहाँ चलता हूँ by Thapa and boom guys see हो गया मेरा काम, हो गया। नाउ अब मुझे डिलीट करना है। देखो ये तो बच्चों वाला काम है, डिलीट का तो मैं आपको बता भी नहीं सकता कि इतना ईजी है ये, ठीक है। Alright, let's do one thing, pause the video right now. आप वीडियो को पॉज कीजिए अभी के अभी एंड ट्राई इट योरसेल्फ. कीजिए, कैसे करोगे, करना तो कुछ नहीं है, करना तो बस ये है कि ये वाला जो फंक्शन है आपको ये बटन पे जब कोई करेगा क्लिक तब परफॉर्म करना है, बस इतना ही करना है। तो कुछ सोचिए, सोचो कैसे कर सकते हो, क्योंकि ये तो मैंने दिखा दिया है ना। चलो यहाँ तो फिर भी एक अलग सी मेहनत थी, इतना कुछ, बिलीव मी ये वाला जो डिलीट टास्क में कोई मेहनत नहीं है, एकदम सिंपल है। गाइस प्लीज़ पॉज करो, सोचो थोड़ा सा, दस मिनट सोचो, पाँच मिनट तो भी सोचो ना, ट्राई करो ना क्या हो सकता है, ठीक है। ऑलराइट गाइस, आई होप आपने एटलीस्ट ट्राई किया। अब आप देखना, अब आप देखना कितना ईजी है। जब भी कोई इस पर्टिकुलर बटन पे करेगा व्हाट क्लिक, तो ये तो no matter what we have this on click, ये तो था, राइट। अब यहाँ पे अब आपको एक फंक्शन कॉल करना है, हैंडल डिलीट, ठीक है। सिंपल आप इतना रख सकते हो, हैंडल आई गेस ठीक है, स्पेलिंग थोड़ा सा वो लग रहा है बट ठीक है, इतना हैंडल डिलीट। यहाँ पे आइए, कॉन्स्ट हैंडल डिलीट ये, ठीक है। तो अब क्या करना है, यहाँ पे आपको एक फंक्शन को डिस्पैच करना है and that is nothing but ये, आ, ये डिलीट वाला, इसको करो कॉपी, यहाँ पे आइए पेस्ट, दिस इज इट। अब यहाँ पे एक चीज़ है, बस एक चीज़ ये है कि मेरा काम तो हो गया, लेकिन सबसे पहले इसको आप गेट कीजिए, तो इसको भी हमने कर ली यहाँ पे get, we have this delete store, right. अब ये जो आईडी नंबर है कि यूज़र ने इतने सारे टास्क में किस टास्क को क्लिक किया था, उसका आईडी नंबर तो मुझे चाहिए एटलीस्ट, वो तो ये चाहिए। देखो ना, हमने कोड उसी तरीके से लिखा है यहाँ पे कि आईडी हमें मिल रहा है इन एक्शन डॉट पेलोड में, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, देखो यहाँ पे ये जो पार्ट है, है ना, ये क्या है, एक एरे के अंदर है, मैप मेथड चालू है, वी हैव दिस इंडेक्स, तो मुझे पता चल रहा है ना कि कौन सा इंडेक्स है, तो मुझे यहाँ पे अब वो डेटा पास करना है, बट मैं ना डायरेक्टली ये पास नहीं कर सकता क्योंकि ये सही नहीं है ये, ठीक है, इन्फिनिट लूप जाएगा, इसलिए आपको एक फैट एरो फंक्शन एंड यहाँ पे वो जो इंडेक्स है वो आपको पास करना है इस तरीके से। इंडेक्स आपको इस तरीके से पास करना था। अब वो इंडेक्स जब आपको वहाँ मिल ही गया तो कौन सी बड़ी बात है, ठीक है। सो, या आप इंडेक्स लिखो, आईडी लिखो, कुछ भी नहीं, वो एक्शन डॉट पेलोड में आ ही जाएगा। एंड ये आप इस तरीके से लिख दो, दिस इज इट, खत्म हो गया आपका काम। अब मैं अगर यहाँ चलता हूँ, रिफ्रेश, वो डेटा चला जाएगा क्योंकि फर्स्ट टाइम उतना डे ओके हेलो थापा जो है बाय डिफ़ॉल्ट वहाँ पे आपको मिल रहा है, ठीक है। इट मीन्स कि वंस यूज़र ये कर लेता है इस जगह पे हैंडल फॉर्म सबमिट, अब इसको एम्प्टी कर दो, ठीक है। ऑलराइट, एक बार मैं रिफ्रेश करना चाहूँगा, या परफेक्ट काम कर रहा है, बाय टमाटो, ठीक है। मुझे टोमेटो, मुझे ठीक है, एप्पल ठीक है, मैंगो ठीक है, टोमेटो ठीक है, थापा कहाँ से बाय करूँ भाई, मैं ऑब्जेक्ट थोड़ी हूँ, नहीं, delete and boom guys, see delete हो गया। सो या दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। जहाँ पे गाइस फाइनली ये जो प्रोजेक्ट है ना टू डू एप्लीकेशन, ये मैंने आपको Redux की मदद से पूरा करके बताया। अब मैंने वापस सेम प्रोजेक्ट को Redux Toolkit की मदद से आपको करके बताया एंड अब आपको पता चल गया होगा कि कैसे Redux Toolkit में आप काम कर सकते हो। आप बहुत सारे चीज़ें यहाँ पे कर सकते हो। So now guys it's a challenge for you. यहाँ पे क्लियर ऑल का बटन आप बनाओ बॉटम पे एंड जब भी आप उस पर क्लिक करो तो पूरा डिलीट हो जाए। वो आप सोचो कैसे होगा, लाइक एक बटन मुझे चाहिए, उसकी एक मुझे फंक्शनैलिटी यहाँ पे चाहिए होगा, जैसे डिलीट टास्क है वैसे क्लियर ऑल की एक लगेगी, उसका एक एक्शन क्रिएटर बनेगा, ठीक है। यहाँ पे आप उसको, अ, गेट करोगे, वो करोगे, तो ये आपके लिए चैलेंज है, ठीक है। सो या गाइस, uh, दिस इज इट। आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा आपको। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर। कुछ भी डाउट हो तो let me know in the comment section, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। And we are very close to 7 lakh subscriber, and अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ कल के वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.